सो, दोस्तों 10 जून को OnePlus का एक इवेंट होने वाला है। इसके अंदर OnePlus अपना एक budget 5G mobile phone launch करने वाले है। दोस्तों अगर हम लास्ट ईयर की बात करें या उससे पहले की बात करें तो OnePlus हमेशा अपने तीस हज़ार से ऊपर के ही स्मार्टफोन को लॉन्च करता था। जो अभी तक का हमें सबसे सस्ता OnePlus के स्मार्टफोन मिलता था वो था OnePlus Nord, जो काफ़ी अच्छा सेल हुआ है, यानी कि काफ़ी अच्छा खासा ये स्मार्टफोन था। कम प्राइस के अंदर आपको 5G network मिलते थे। यानी कि दोस्तों जो लोग महंगे स्मार्टफोन को अफोर्ड नहीं कर सकते थे OnePlus की, बट वो लोग OnePlus Nord की तरफ गए हैं, वहां पर आपको काफ़ी अच्छी स्पेसिफिकेशन मिलती थी। लेकिन दोस्तों कुछ लोग ऐसे थे जो OnePlus Nord को भी अफोर्ड नहीं कर सकते थे, उनको इससे भी सस्ता बट OnePlus का ही मोबाइल फोन बाई करना था। तो ऐसे में दोस्तों OnePlus अब एक अपना ऐसा स्मार्टफोन लॉन्च करेगा जो आपको 5G network तो डेफिनेटली मिल जाएंगे, काफी अच्छी स्पेसिफिकेशन आपको देखने को मिलेगी, बट ये स्मार्टफोन करीब आपको बीस हजार रुपए के आसपास मिलेगा। तो गाइज मैं बात करने वाला हूँ OnePlus Nord CE 5G की। ये स्मार्टफोन अमेज़न के ऊपर लिस्ट हो गया है, 10 जून को इंडिया की मार्केट में ऑफिशियली लॉन्च किया जाएगा। क्या क्या स्पेसिफिकेशन मिलेगी, किस प्राइस में लॉन्च होगा, सारी जानकारी आज की इस वीडियो में मैं देने वाला हूँ। हे गाइस, मेरा नाम है अंकुर राठी और आप देख रहे हैं Faltutech. चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि OnePlus के चाहने वाले इंडिया के अंदर काफी लोग हैं जो OnePlus को काफी प्यार करते हैं और OnePlus का स्मार्टफोन बाई करना चाहते हैं। तो ऐसे में कम प्राइस के अंदर OnePlus Nord CE 5G को लॉन्च किया जाएगा। डिजाइन की बात करें तो ये स्मार्टफोन OnePlus Nord से डिजाइन के मामले में भी अलग होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर आपको जो डिजाइन मिलेगा वो कुछ कुछ OnePlus 9 सीरीज जैसा ही देखने को मिलने वाला है। गिलास बैक देखने को मिल जाएगी। स्क्रीन साइज की बात करें तो लगभग यहाँ पर आपको 6.43 इंच की डिस्प्ले मिलेगी, जो फुल एच डी प्लस के रेजोल्यूशन के साथ आपको देखने को मिल जाएगी। और यहाँ पर आपको एक सुपर एमोलेड पैनल दिया जाएगा। 90 हर्ट्ज का एक स्मूथ रिफ्रेश रेट आपको देखने को मिलने वाला है और कॉर्नर पर एक पंच होल कटआउट दिया जाएगा। OnePlus Nord के अंदर आपको डुअल पंच होल मिलती थी, बट यहाँ पर आपको अल्ट्रा वाइड एंगल सेंसर देखने को नहीं मिलेगा। फ्रंट फेसिंग कैमरे में यहाँ पर आपको केवल एक सिंगल कैमरा ही देखने को मिलने वाला है। डिजाइन के मामले में स्मार्टफोन काफी अच्छा होगा। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी दिया जाएगा। दोस्तों बात करें मोबाइल फोन के प्रोसेसिंग पावर की तो यहाँ पर दिया जाएगा Qualcomm Snapdragon 750G का पावरफुल प्रोसेसर। दोस्तों इस प्रोसेसर को हम काफी सारे स्मार्टफोन में देख चुके हैं, जैसे कि Moto G 5G और Mi 10i के अंदर भी आपको Snapdragon 750G का पावरफुल प्रोसेसर मिलता है। Nord CE 5G के अंदर भी आपको सेम यही प्रोसेसर मिलेगा जो 5G network को सपोर्ट करेगा। बेस वेरिएंट के अंदर आपको सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B internal storage मिलेगा। स्टोरेज टाइप हो सकता है आपको यूएफएस 2.2 देखने को मिल जाए। तो प्रोसेसिंग पावर में स्मार्टफोन काफी अच्छा होगा, काफी अच्छी गेमिंग परफॉर्मेंस आप लोग इससे ले सकते हो। तो बात करें मोबाइल फोन के कैमरा सेटअप की तो टोटली यहाँ आपको ट्रिपल रियर कैमरे का सेटअप दिया जाएगा। प्राइमरी कैमरा 64 मेगापिक्सल का आपको देखने को मिलने वाला है। वाइड एंगल सेंसर भी आपको देखने को मिल जाएगा, बट बहुत सी लीक्स ये बताती है कि आपको क्वाड कैमरे का सेटअप मिलेगा।
बट मेरे हिसाब से आपको ट्रिपल कैमरे का सेटअप दिया जाएगा और 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलेगा। दोस्तों मुझे बताने की जरूरत नहीं है कि आपको पता होगा कि Oneplus के कैमरे कितने अच्छे होते हैं, तो नो डाउट इसके अंदर भी आपको काफ़ी अच्छे कैमरे के अंदर ऑप्टिमाइजेशन देखने को मिलने वाली है। 4500 मिली एम्पीयर की बैटरी मिलेगी, डेफिनेटली फास्ट चार्जिंग दी जाएगी, टाइप सी पोर्ट आपको देखने को मिल जाएगा, ब्लूटूथ 5.0 दी गई है और यहाँ पे सिक्योरिटी के लिए फेस अनलॉक और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर का सपोर्ट मिलेगा। Out of the box Android 11 दी गई है और ऑक्सीजन ओएस देखने को मिलती है। सबसे फेवरेट है ऑक्सीजन ओएस जो इसके अंदर आपको देखने को मिलने वाली है। बट दोस्तों बहुत से लोगों के मन में सवाल उठ रहे होंगे क्या भाई ये OnePlus Nord 2 है, ये कोई अलग स्मार्टफोन है? तो मैं आपको बता दूं कि ये स्मार्टफोन OnePlus Nord 2 नहीं है, ये एक लोअर वेरिएंट है, यानी कि CE को आप बोल सकते हो एक कोर एडिशन, यानी कि Nord का एक छोटा भाई आप इसे बोल सकते हो। Nord 2 आपको करीब तीस हजार के आसपास मिलेगा, बट जो Nord CE है ये आपको करीब बीस से बाईस हजार रुपए के आसपास देखने को मिलने वाला है। स्नैपड्रैगन 750G के प्रोसेसर के साथ आएगा, काफी अच्छे कैमरे और डिस्प्ले आपको देखने को मिलने वाली है। डिजाइन के मामले में स्मार्टफोन काफी अच्छा रहने वाला है। 20 और बाईस हजार के आसपास लॉन्च किया जाएगा। 10 जून को इंडिया की मार्केट में आएगा और 16 जून से इस मोबाइल फोन की ओपन सेल आप लोगों को देखने को मिलने वाली है और 11 जून से आप इस स्मार्टफोन को प्री ऑर्डर भी कर सकते हो। तो दोस्तों आपकी वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। OnePlus Nord CE क्या वाकई में एक best value for money smartphone हो सकता है, क्योंकि सारी स्पेसिफिकेशन मैंने आप लोगों को बता दी है। मेरे हिसाब से ये स्मार्टफोन एक काफी अच्छा होगा। अगर OnePlus बजट के अंदर अपने ऐसे ऐसे स्मार्टफोन आने वाले समय में लॉन्च करते हैं तो no doubt OnePlus budget के अंदर भी काफी अच्छा काम करने वाली है। तो चलिए दोस्तों अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।